अगर पुरानी चुन्निया साड़ी हैं तो आप पुरानी चुन्निया साड़ी से भी बना सकते हैं अगर आप उन से बनाना चाहें तो इसे उन से भी बना सकते हैं तो मैं इसे पुरानी चुन्निया से बनाऊंगी यह मेरे पास पुरानी दो कलर की चुन्निया मैं इससे बनाऊंगी तो बनाने के लिए मैं इसमें यहापर बीस फंदे डाल लूँगी बीस फंदे से बनने वाला फूद इस उंदर शाप्यारा सा मैट बनाएंगे हम देखिए इस तरह से एक नोट बनाएंगे ऐसे ऐसे नोट बनाया इस तरह से और देखिए इस पट्टी को हम ऐसे देखिए इस तरह से भी आप डाल सकते हैं इस पट्टी को यहाँ पे ले ले और इस पट्टी को ऐसे पकड़ ले और देखे ऐसे ऐसे आप फंदे डाल सकते हैं इस तरह से जैसे फंदे आपको डालने आते हैं आप उस तरह से भी डाल सकते हैं देखे इस तरह से आप एक नोट बना ले ऐसे आप सिंपल तरीके से इसमे फंदे डालने ऐसे देखे इस तरह से नोट बनाया और इसे टाइट कर देंगे ऐसे बुच जादा टाइट फंदे डालने है मैं देखे इसको इसमें से गुमाएंगे और उपर से ऐसे उतार के सिलाई से निकाल देंगे यह सबसे आशान तरीका है फंदे डालने का ऐसे इस तरह से आम इसमें 20 फंदे डाल लेंगे चार, पाँच, छे, साथ, आठ, बार, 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 तेरा, चोदा पंद्रा सोला सत्रा अठारा उनिस और ये बेस इस तरह से हमने बिल्कुल सिंपल तरीके से इसमें 20 पंद्र डाल लिए देखें काउंट कर लेते हैं 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 20 पंद्र देखें मैं इसे 20 पंद्र से बनाऊंगी आप इसे बड़ा या चोटा कर सकते हैं पंद्र आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं तो उसके लिए देखिए पहली सलाई से हम डिजाइन शुरू करेंगे उसके लिए यहां से हम पट्टी को सलाई के निचे से गुमाएंगे और ऐसे बना लेंगे सब इफंदे हम उल्टा उल्टा बनाएंगे ऐसे भूती जी है इसे बनाना भूती जल्दी बनके तयार हुजाता है ऐसे बनाएंगे पूरी रो उल्टा उल्टा बुन लेंगे अब देखे इसे पूरी रो उल्टा बुन लेंगे अब देखे या से भी हम उसी तरह से एक फंदा स्लाए के निचे से प्टि गुमाई और इस तरह से फंदा बड़ा देंगे फंदे बडातेवे हम पाच फंदे इस साइड बड़ाएंगे और पाच फंदे उस साइड बढ़ाएंगे इस तरह से देखें आप मैं यहाँ पर 5 फंदे बढ़ाओंगे आप फंदे ज्यादा भी बढ़ा सकते हैं अगर इसे बढ़ा बनाना चाहिए तो आप फंदे ज्यादा बढ़ा ले तो देखें इस तरह से बाक की पूरी रो उल्टा उल्टा बना लेंगे इस तरह से देखे एक फंदा हमारा इधर बढ़ गया है और एक फंदा इधर बढ़ गया है तो इस तरह से हमें एक फंदा इधर एक फंदा इधर बढ़ाते हैं इसमें पाच पाच फंदे दोनों साइड बढ़ाने हैं अगर आप इसमें इसे और बड़ा बनाना चाहें तो इसमें 6-6 फंदे बड़ाले, 10-10 फंदे बड़ाले, जितना भी बड़ाया छोटा आप बनाना चाहते हैं, उसी साब से देखिए, अब हम दूसरा फंदा बड़ाएंगे, यहाँ पर यह ऐसे हैं, बाकी पूरी रोह हमें उल्टा-उल्टा भूल लेने हैं, देखे फ्रेंड्स से वीडियो देखने से पहले, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजिए, वीडियो को लाइक किजिए, अपने फ्रेंड्स ग्रूप में सेर किया किज साथ में जो बेल आइकोन है उसे प्रेस किया किजिए ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफकेशन सबसे पहले आप तक पहुचके कमेंट बोक्स में लिखके बताएं कि आपको मेरा प्यारा सा डोर मैट कैसा लगा आप इसे डोर मैट में यूज कर सकते हैं पूजा मैट में यूज कर सकते हैं टेबल मैट में यूज कर सकते हैं बहुत ही प्यारा सामारा मैट बन के आएगा और बहुत ही जी है इसे बनाना बिगनर भी इसे आसानी से बुन सकते हैं ऐसे देखिए फिर से हम एक फंदा वड़ाएंगे यहाँ पर ऐसे है अगर आप इसे ओम से बनाना चाहते हैं तो इसे ओम से भी बना सकते हैं मैकरम है आपके पास तो उसे भी बना सकते हैं ऐसे है इस तरह से देखे ऐसे है ऐसे बनके आएगा ऐसे ही हम इसमें पाच फंदे देखे पाच फंदे इधर बढ़ाएंगे और पाच फंदे इधर बढ़ाएंगे तो चलिए मैं पाच पाच फंदे बढ़ाने के बाद आपको दिखाते हैं देखे यहाँ पर आमारी इस तरह से एक, दो, तेन, च्यार, पांच, पांच दार्या बन के आ गई हैं और यहां पर हमारे पांच पांच पंदे, पांच पंदे इधर और पांच पंदे उधर बढ़ गए हैं तो देखें उल्टी साइड से अब यहां पर सेकिंड कलर लगा देंगे यहां पर उल्टी साइड से लगाएंगे हम सेकिंड कलर, ऐसे देखें एक फंदा हमें यहां पर बढ़ाना है तो वो हम इस मेरून कलर से बढ़ाएंगे ऐसे लेंगे और इस तरह से बना देंगे इस प्टी को साथ में ले लेंगे दबा लेंगे और यह पूरी रो हमें उल्टा उल्टा गुह लेने है ऐसे देखें पांच फंदे हमने इस साइड बढ़ाए और पांच फंदे उस साइड तो हमारे यह 30 फंदे हो गए अगर देखें आपको इसे बढ़ा बनाना है और भी तो आप इसमें फंदे बढ़ा सकते हैं आप इसमें 24 फंदे भी डाल सकते हैं 30 फंदे भी डाल सकते हैं जितना भी आपको बढ़ा बनाना है आप उसी साब से इसमें फंदे बढ़ाया गटा सकते हैं इसमें इसमें कोई फंदे बढ़ाया है दोनों साइड आप वहां पर 6-6 फंदे बढ़ा लें जितना भी आपको बढ़ा बनाना है उसी साब से आप फंदे बढ़ा लें उल्टी रो जो यह रो है हमें ऐसे ही बनानी है देखें इस फंदे को उतारेंगे धागा अपनी फंदा बढ़ाना नहीं है तो ऐसे ही हम इस पूरे रो को उतार लेंगे पूरे रो उल्टा उल्टा बनाएंगे इस रो में हमें ना तो फंदे बढ़ाने है और ना ही फंदे बढ़ाने है यह दो रो हमें ऐसे ही बनानी है और फंदा जो दूसरी पट्टी है वो हमें उल्टी साइड से ही लगानी है ऐसे और खुश्न码 आप दिन्ही दिन कर दूपझ कर द abundत मुश्न हैसी आप देखिए हमें यहां से एक फंदा घटाना है तो दो का एक बना देंगे यह दो फंदे लिए और एक साथ दो का एक बना देंगे इस तरह से जो यह जो पट्टी है इसे हम साथ में ले लेंगे गरीन वाली पट्टी को साथ में ले दिरेंगे तो देखिए इसको जो हमें चुनने की कटिंग की थी इस तरह से इसे फोल्ड कर लेंगे इस तरह से कटिंग करने देखिए हमें गाठ लगाने की जुरूत नहीं पड़ती ऐसे ही हम पूरी चुनने की कटिंग कर लेते हैं चुनने की कटिंग करना बिना गाठ लगाएं मैंने अपने चैनल पर डाल रखिए आप चैनल पर देख सकते हैं ऐसे ऐसे बना लेंगे पूरी रो उल्टा उल्टा बुन लेने हैं अब हमें जैसे पांच फंदे इस साइड और पांच फंदे वो शाइड बड़ाए थे वैसे ही हम दोनों तरफ से एक-एक फंदा घठाते हुए बनाएंगे एक फंदा इस साइड से घठा लेंगे और एक फंदा दूसरी साइड से दोनों तरफ से एक-एक फंदा घठाते हुए हमें इसमें 20 फंदे रहने तक जैसे हमें 20 फंदे डाले थे वैसे ही 20 फंदे रहने तक इसे दोनों तरफ से फंदे इसमें घठा लेंगे बाकी रो हैसे ही बनाने है उसमें हमें कुछ बिनिकर ना देखिए इस तरह से हमारा मैडवन क्याएगा ऐसे अब फिर यहां से दो फन दे लिए और ऐसे बना दिए दो का एक बना देंगे पर बाकी रो उल्टा उल्टा बना लेंगे यह सब इफंदे हम उल्टा उल्टा बोन लेंगे कर Süd यह सब आपालत मेएक इफंदे हम आपन हम अपन आपि शिपषा इफंदे हम अपन आपन आप आपन आपन का इफंदे हम आपना है ऐसे बनाएंगे इस तरह से देखे अब हम फिर यहां से दो फन देखा एक फन दा बनाएंगे दो फन देखे एक फन दा बना लेंगे और इस ग्रेन पट्री को उपर की साइड ले लेंगे ऐसे इस पट्टी को देखे साथ साथ लेते वे चलिए क्योंकि आगे हमें गरेन कलर से बनाना है ऐसे बना लेंगे हमें बहुत ही आसानी से बनने वाला मैट है यह और बहुत ही जल्दी बनके आएगा इस पट्टी को हम ऐसे फोल्ड करके बना लेंगे इस तरह से देखे यहां से हम फिर से तो फन देगट आएंगे ऐसे है आस पट्टाम लेंगे तो चलिए पाच पाच फन दे दोनों साइड से गठाने के बाद आपको दिखाते इस तरह से यह देखी मैंने इसे यहां तक बना लिया है यहां तक देखी मैंने इसमें यहां से 20 फंदे डाले 20 फंदे डालने के बाद 5 फंदे इधर बढ़ाए और 5 फंदे इधर बढ़ाए और फिर 5 फंदे यहां से दूसरे कलर स यह second color लगाने के बाद हमें एक दो रो ऐसे ही बनाई उसके बाद हमने यहाँ पर पांच फंदे इदर गटाए और पांच फंदे उधर गटाए ऐसे ही देखे सेम बनाते वही ऐसे सेम यही यही repeat किया और यहां भी देखे अब मैं यह second color लगाओंगे तो second color लगाने के देखिए आप इसे जितना भी बड़ा छोटा बना सकते हैं मैं इसे इतना बड़ा बनाऊंगी आप इसे और भी बड़ा बनाना चाहें तो बड़ा सकते हैं देखिए अब मैं इसमें second color लगाऊंगी यहाँ पर दुबारा से मैं एक बार आपको फिर से बतात करते हूं कि देखे यह सेकंड कलर लगाऊंगी आपर एक फंद हमारा इस तरह से घटाएंगे ऐसे कि देखे अब हमारे बीस फंदे बच गए हैं या पर देखे दो कि तेन कि चार पाँच चे चे इस पट्टे को ऐसे बीच में लपेट लेंगे ऐसे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंद्रा सोला सत्रा अठारा उन्नीस और ये बीस एक फंदा ये हम यहां से गटाएंगे एसे रिश्पूरी रोग को उल्टा उल्टा बना लेंगे ऐसे ये दो रोग हमें ये हमारा यहां पर एक फंदा बच गया था जो हमने गटाना है तो वह गटा लिया और इस पूरी रोग को ऐसे ही बनाएंगे देखे मैंने इसे पूरानी चुन्नी से बनाया है आप इसे ओन से भी बना सकते हैं पूरानी चुन्नी का ये भोथ ही अच्छा यूज है बिल्कुल मार्किट से मिलने जैसा हमारा ये मैट बनके आएगा ऐसे इस पूरी रोग को हम ऐसे ही बना लेंगे वापिस ये इसे मुड़ जाएंगे और देखे इस रोग से अब हमें यहाँ पर फंदे बढ़ाना शुरू करना है यहाँ पर हम फंदा बढ़ाएंगे जैसे पाच पंदे हमने यहाँ पर बढ़ाए थे वैसे ही हम पाच पंदे इस साइड और पाच पंदे उस साइड बढ़ा लेंगे इसे ही शलाई के निचे से पट्टी गुमाई रैसे फंदा बढ़ा लिया जो यह मैरून पट्टी है इसे हम साथ में ले लेंगे और पूरी रोग ऐसे ही उल्टा उल्टा बुन लेंगे ऐसे पूरी रोग उल्टा उल्टा बनाएंगे देखे इस पट्टी आप दूसरी पट्टी को एक साइड ले ले और इससे आपकी पट्टी का क्या है कि आपकी पट्टी में यह उल्जेंगी ने.. ऐसे आप देखी हम इस साइड भी एक फंदा बढ़ाएंगे ऐसे पट्टे को घुमाया सलाई के निचे से और याँ पर एक फंदा बढ़ा लियाँ इस तरह से ही बनाते हुए आप इसे जितना भी बढ़ा बनाना चाहें बढ़ा बना सकते हैं मैंने इसे 20 फंदे से बनाया है आप इसे 30 फंदे से बना ले 40 फंदे से बना ले जितना भी बढ़ा बनाना चाहें फंदे आप उतने ही ले ले इसमें मैंने इसे 20 फंदे से बनाया है ऐसे देखे जो एक पट्टी है इस पट्टी को आप साथ में लपेट ले ऐसे बहुत ही इजी है इसे बनाना और बहुत ही ज एसे हैं ू भूत ही सुंदर बिल्कुल मार्केट में जैसे मैट मिलते हैं बिल्कुल ऐसा मैट बन के आएगा हमारा इससे तरह से हम पाच फंदे के जिटर बड़ा लेंगे और पाच इधर बढ़ाएंगे ऐसे बनाते हैं देखें पिल्कुल सेम पैटन से बनेगा बनाने का तरीका सेम रहेगा बढ़ा या छोटा आप बना सकते हैं तो चलिए देखें मैं ये पाँच फंदे बढ़ा लेते हूँ इस तरह से देखें फिर से पट्टे गुमाई ऐसे एक फंदा बढ़ा लिया बाकी रूँ ऐसे ही उल्टा उल्टा बना लेंगे ऐसे पूरे पट्टी स्लाइल उल्टा उल्टा बनाएंगे ऐसे फिर से देखें हम या पर एक फंदा बढ़ा आएंगे इस तरह से और पूरी रो उल्टा उल्टा बना लेंगे यह देखें हमारी या पर एक दो यह हमारे दो फंदे इस साइड बढ़ गए हैं और दो फंदे उस साइड तो देखें हम काउंट भी कर लेते हैं दो च्यार छे आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंद्रा शोला 17 18 19 20 देखे 20 पंदे हमारे ये हैं और 4 पंदे हमारे बढ़ गए हैं 2 पंदे हमने इस साइड बढ़ाए और 2 पंदे उस साइड बढ़ाए तो ये हमारे 4 पंदे बढ़ गए है दोनों साइड से हमें 5-5 पंदे बढ़ाने हैं इसमें हमें तीसपन देवनाने है यह देखे यहां पर हमारे दो, च्यार, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंद्रा, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, एक फंद्रामी आवड़ाएंगे यह 39, और इस पूरी रो को उल्टा-उल्टा भून लेंगे, ऐसे ही देखे, सेम पैटर्न से आप इसे बड़ाया चोटा बना सकते हैं, मैं इसे इतना ही बनाऊंगे, आप इसे जितना बड़ाया चोटा बनाना चाहें, बना सकते हैं, ऐसे देखे, इस रो को हम लास्ट तक बुन लेंगे, ऐसे, आप सकते ही हैं, मैं अज्टा तो यहां पर एक फंदा बढ़ा लेंगे, देखे ऐसे, दो, चार ये पांच, ये पांच बनके आएंगे, जैसे हमने ये देखे, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच हमने यहां पर बनाई थी, पांच हमारी यहां पर बनके आगी, और पांच पांच पंदे, अमारे पांच पांच पंदे इधर बढ़ गए तो देखिए अब आप सेकंड कलर लगाएंगे तो सेकंड कलर में आप इसके घटाई शुरू करेंगे जैसे हमने पांच पांच पंदे बढ़ाए हैं वैसे ही आप पांच पांच पंदे इसमें घटाएंगे तो देखिए ऐसे ही बनाते देखें ऐसे बनाए लेंगे इस पूरी रो को हम उल्टा-उल्टा बुल लेंगे ऐसे ऐसे बनाएंगे हम यहाँ पर हमें अब सेकिंड कलर लगाएंगे तो उसमें हम दो रो पहले बनाएंगे रो में हमें घटाना या बडाना नहीं है जैसे हमने इसमें बनाया है तो देखें आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज वीडियो को लाइक किया कीजिए सेर किया कीजिए साथ में जो बेल आइकोन है उसे प्रेस किया कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए कमेंट बोक्स में लिखके बताईए कि आपको मैट कैसा लगा यह मेरा प्यारा सा डोर मैट आपको कैसा लगा देखिए ऐसे ऐसे ही बनाते हुए आप इसे इसमें यहां से आप जितना और बड़ा बनाना चाहें मैंने इसे यहां तक बनाया है आप इसे बड़ा बनाना चाहें तो यहां पर आप सैकेंड कलर लगाने के बाद पांच फंदे इस साइड से गटाएं और इसे जितना बड़ा बनाना चाहें उतना बड़ा बना सकते हैं